हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे चैनल पे जैसे कि हम रोज आपके लिए एक निया घरेलू नुस्का लेकर आते हैं आज हम आपको बताएंगे कि अगर आपके घर में किसी को नाक से खून निकलता हो या उसको नकसीर की समस्या हो तो उसका किस तरह से हम एक घरेलू उपाई से उसे हम ठीक कर सकते हैं आज का हमारा वीडियो इसी विशे पे है सबसे पहले दोस्तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि रोज आपको एक निया नुसका अवेलेबल हो जिसे आप अपने घर में किसी भी सदस्य के लिए इस्तमाल कर सके आईए हम पताते हैं इसे कैसे इस्तमाल करना है दोस्तो इसके लिए हमें चाहिए किश्मिश और निम्बू का रस आप देख सकते हैं निम्बू का रस हमने पहले से त्यार कर रखा है अब हम आपको इसकी प्रक्रिया पता दे दोस्तो ताजे निम्बू का रस निकाल कर नाक में कुछ बुन डालें इससे रख आना फौरण बंध हो जाएगा इसके अलावा रात को कुछ किश्मिश के दाने बिगो के रख दे तता सुबा धीरे धीरे चबा कर इसे खाए कुछ दिन नियमित लेने से बार-बार नकसीव आने का रोग बंध हो जाता है दोस्तो यदि खून तिसीर पकार बंध ना होता हो तो हाथ पैरों को ठंडे पानी से खूब धोए और सिर पर ठंडा पानी डालें इससे भी खून आना तुरंट बंध हो जाएगा आपको हमारा वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करें हमारे चैनल को सब्स्राइब करें और इस वीडियो को जाधा से जाधा शेर करें हम रोज इसी तरह आपके लिए एक नया नुस्का लेकर आएंगे जिसे आप देखना और लाइक करना ना भूले धन्यवाद